नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel HPGK with Vicky में। I hope सब बढ़िया होंगे और अपनी तैयारी को अच्छे से कर रहे होंगे। आज हम इस वीडियो में हिमाचल प्रदेश जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। ये जो प्रश्न होंगे ये आपकी आगामी परीक्षा जैसे HP police, NT, HP TET, HP BEd, entrance सभी एग्जाम में ये प्रश्न हेल्पफुल साबित होंगे। तो बिना देरी के साथ हम शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि भीम घसुतड़ी जोत कहाँ पर स्थित है? Option A Lahaul Spiti, option B Mandi, option C Kangra और चंबा, या ऑप्शन डी कुल्लू और कांगड़ा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी कांगड़ा और चंबा में स्थित है। जो आपकी भीम घसुतड़ी जोत जो है ये कांगड़ा और चंबा के बीच में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मकोड़ी जोत किस जिले में स्थित है? Option A Kangra, option B Kullu, option C Chamba या ऑप्शन डी किन्नौर। जो आपकी मकोड़ी जोत जो स्थित है ये आपकी कांगड़ा जिले में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option A Kangra. Next question है आपके पास कि दरारी दर्रा किस जिले में स्थित है? Option A Chamba, option B Kangra, option C Kullu या ऑप्शन डी शिमला। जो आपकी दरारी दर्रा जो है ये आपकी चंबा जिले में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option A Chamba. Next question है दोस्तों आपके पास कि कुंजुम दर्रा कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए स्पीति घाटी में, ऑप्शन बी कुल्लू घाटी में, ऑप्शन सी कांगड़ा घाटी में या ऑप्शन डी पांगी घाटी में। जो आपकी कुंजुम दर्रा जो है ये आपकी स्पीति घाटी में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए स्पीति घाटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्न में से कौन सी दर्रा चंबा जिले में स्थित नहीं है? Option A Sach, option B Chini, option C Kunzum या ऑप्शन डी छोबिया। जो आपकी कुंजुम दर्रा जो है ये आपकी चंबा जिले में स्थित नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Kunzum. Next question है आपके पास कि कौन सा दर्रा लाहौल को स्पीति से अलग करता है? Option A Kunzum, option B Rohtang, option C Baralacha या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जो आपकी कुंजुम दर्रा जो है वो लाहौल को स्पीति से अलग करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए कुंजुम दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास कि हमटा दर्रा किस जिले में स्थित है? Option A Kullu, option B Kinnaur, option C Chamba या ऑप्शन डी कांगड़ा। जो आपकी हमटा दर्रा जो है ये आपकी कुल्लू जिले में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option A Kullu. Next question है दोस्तों आपके पास की कुकती दर्रा कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए स्पीति या कांगड़ा, ऑप्शन बी लाहौल और भरमौर के बीच, ऑप्शन सी कांगड़ा भरमौर और कांगड़ा के बीच में या ऑप्शन डी भरमौर या पांगी के बीच में। जो आपकी कुकती दर्रा जो है ये आपकी भरमौर को पांगी के साथ जोड़ती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी भरमौर और पांगी के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पिन पार्वती दर्रा जोड़ता है। जो आपकी पिन पार्वती दर्रा जो है ये कुल्लू और स्पीति को आपस में जोड़ता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए कुल्लू और स्पीति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कौन सा पहाड़ी दर्रा स्पीति को लद्दाख से जोड़ता है? ऑप्शन ए कांगला दर्रा, ऑप्शन बी शिवकी, ऑप्शन सी रोहतांग या ऑप्शन डी मनीरेंग। जो आपकी कांगला दर्रा जो है जो स्पीति को लद्दाख से के साथ जोड़ता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए कांगला दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हमटा पर्वतीय दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस कस्बे के पास है? Option A Chamba, option B Rampur, option C Kullu या ऑप्शन डी मनाली। जो आपकी हमटा पर्वतीय दर्रा जो है ये हिमाचल प्रदेश के मनाली कस्बे के पास स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option D Manali. Next question है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश की कौन सी नदी बादल और तंतगिरी ग्लेशियर की स्ट्रीम से बनी है? Option A Chenab, option B Ravi, option C Yamuna या ऑप्शन डी ब्यास। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए रावी। जो रावी नदी जो है वो आपकी बादल और तंतगिरी ग्लेशियर की स्ट्रीम से बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस जगह में सबसे कम वर्षा होती है? ऑप्शन है Panikhet, option B Chail, option C Kaza या ऑप्शन डी तीसा। जो आपकी काजा जो है यहाँ पर आपकी सबसे कम वर्षा होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Kaza. Next question है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश के कौन से क्षेत्र में विविध प्रकार की फसलें उगाने की दृष्टि में पर्याप्त वर्षा होती है? ऑप्शन ए पांगी और मंडी, ऑप्शन बी लाहौल और स्पीति, ऑप्शन सी किन्नौर या ऑप्शन डी चंबा और कांगड़ा। जो आपके चंबा और कांगड़ा जो है यहाँ पर विभिन्न प्रकार की फसलें उगाने की दृष्टि से पर्वतीय वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? ऑप्शन है चौल, ऑप्शन बी नूरपुर या ऑप्शन सी धर्मशाला या ऑप्शन डी रामपुर। जो आपका धर्मशाला जो है यहाँ पर आपकी सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Dharamshala. Next question है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश का सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है और ये ठंडा मरुस्थल कहलाता है। ऑप्शन है Pangi, option B Keylong, option C Spiti या ऑप्शन डी पो। जो आपका स्पीति जो है ये सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है और यहाँ और ये ठंडा मरुस्थल कहलाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Spiti. Next question है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में उच्चतम वर्षा होती है? Option A Bilaspur, option B Kangra, option C Mandi या ऑप्शन डी कुल्लू। जो आपका कांगड़ा जो है यहाँ पर आपकी सर्वाधिक उच्चतम वर्षा होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी कांगड़ा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश में कौन से स्थल पर सबसे कम वर्षा होती है? जो आपका स्पीति जो है यहाँ पर आपकी सबसे कम वर्षा होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option A Spiti. Next question है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश में वर्षा का औसतन क्या है? तो जो आपके हिमाचल प्रदेश में वर्षा का औसतन जो है वो आपका 1600 मिलीमीटर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी 1600 मिलीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? तो ये आपके लाहौल स्पीति में होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Lahaul Spiti. Next question है दोस्तों कि धर्मशाला में औसतन वार्षिक वर्षा कितनी होती है? तो ये होती है आपकी चौंतीस सौ मिलीमीटर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी चौंतीस सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि स्पीति में औसतन वार्षिक वर्षा कितनी होती है? तो ये होती है आपकी पचास मिलीमीटर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किस क्षेत्र में कम वर्षा होती है? तो ये होती है आपकी भीतरी हिमालय ट्रांस हिमालय में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी भीतरी हिमालय ट्रांस हिमालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि तालरा शरणास्थल हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option A Shimla, option B Kullu, option C Kinnaur या ऑप्शन डी सोलन। जो आपका तालरा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये आपका शिमला जिले में स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option A Shimla. Next question है दोस्तों कि रोहतांग टनल परियोजना का कार्य किस वर्ष में शुरू हुआ था? तो रोहतांग टनल परियोजना का कार्य 2010 में शुरू हुआ था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी 2010। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से हिमाचल प्रदेश के किस जिले में लिंग अनुपात सबसे अधिक है? Option A Sirmaur, option B Kullu, option C Chamba या ऑप्शन डी लाहौल और स्पीति। जो आपका 2011 की जनगणना के अनुसार आपका चंबा जिले में लिंग अनुपात सबसे अधिक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Chamba. Next question है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? जो आपका हिमाचल प्रदेश में हमीरपुर जो है ये आपका सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास आपका option B Hamirpur. Next question है आपके पास की 2011 की जनगणना के अनुसार आंकड़ों के अनुसार हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है? ये है आपके अट्ठासी लाख छियानवे हजार पाँच सौ नौ, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों तो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला जो है ये आपका लाहौल स्पीति है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option D Lahaul Spiti. Next question है दोस्तों आपके पास की क्षेत्रफल की दृष्टि से हिमाचल प्रदेश भारत में कौन से स्थान पर स्थित है? तो ये आपके सातवें स्थान पर स्थित है।
तो इसका राइट आंसर सॉरी इसका जो आपके क्षेत्रफल की दृष्टि से हिमाचल प्रदेश भारत में सतारवें स्थान पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी सतारवें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश में लिंग अनुपात क्या था? तो ये था आपका नौ सौ चौहत्तर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी नौ सौ चौहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश में साक्षरता दर क्या है? तो ये है आपकी तिरासी पॉइंट अठहत्तर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी तिरासी पॉइंट अठहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास की कि निम्नलिखित जिलों में से किस जिले का लिंग अनुपात एक हज़ार से कम है? तो ये आपका शिमला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option D Shimla. Next question है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में पर्वतीय नमक पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपका ऑप्शन ए और बी दोनों हो जाएंगे आपके पास ऑप्शन ए गुम्मा और द्रंग में जो आपका पर्वतीय नमक जो है ये आपका पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी नदी कौन सी है? जो आपकी ब्यास जो है वो हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी नदी है। वीडियो के अंत में यही कहूँगा कि अगर ये वीडियो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को please please like share subscribe करना ना भूले। Thank you. जय हिंद, जय हिमाचल।